Hello welcome to Academylance guys. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि एक लाइट रे है वो उसको अगर हमको Undeviated रखना है तो उस केस में क्या-क्या कंडीशंस हो सकती हैं। तो हम कंडीशन चेक करेंगे, कोई लाइट रे जब वन मीडियम से अनदर मीडियम में जाती है तो उसके अनडेविएट होने के क्या-क्या केसेस हो सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, इस वीडियो में हम सारे पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। गाइस जैसा आपको पता है कि आज है आपका लेक्चर नंबर फाइव और इसके प्रीवियस जो फोर लेक्चर हैं वो आपको दे दिए गए हैं। गाइस इन लेक्चर को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जरूर विजिट कीजिए। तो चलिए हम इस टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं, क्या-क्या कंडीशन हो सकती हैं। जैसे अब बात आती है कि सबसे पहला टारगेट देखिए क्या है। टारगेट है कि जो लाइट रे है वो क्या होनी चाहिए, वो Undeviated होनी चाहिए, मतलब वो अपने पाथ से जैसी जा रही थी वो वैसी जानी चाहिए, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आना चाहिए। जैसे सपोज कर लीजिए, जैसे सपोज कर लीजिए आपके पास एक सरफेस है, अब यहाँ पर रे ऑफ लाइट क्या है, इंसिडेंट करती है इस पॉइंट ओ पर, तो ये लाइट रे में क्या कोई भी डेविएशन नहीं होना चाहिए। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी डेविएशन नहीं है, तो इसी तरीके की कंडीशन आपके साथ होनी चाहिए, ये मेन इंपॉर्टेंट बात है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क ये आता है कि अगर ऐसा करना है तो क्या कंडीशन हो सकती है। तो गाइस एक्चुअल में ये सारे पॉइंट मैं आपके साथ ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुका हूँ, बट उनको आपको क्या है ध्यान नहीं होगा। देखिए क्यों ध्यान नहीं होगा अभी मैं आपको बताऊंगा तो आप खुद ही कहें कि वास्तव में ये सारे पॉइंट्स हम कवर कर चुके हैं, बट अब यहाँ पर हमको जो ये टॉपिक है इसमें सिस्टमेटिक फॉर्म में पढ़ना है। तो देखिए इसको हम क्या कर देते हैं, थोड़ा इरेज कर देते हैं। तो देखिए पहला केस आपका होता है नॉर्मल इंसिडेंस। क्या होता है पहला केस आपका, नॉर्मल इंसिडेंस। मतलब अगर हम रे ऑफ लाइट लें, यदि हम रे ऑफ लाइट लें और वो सरफेस के परपेंडिकुलर इंसिडेंट कराएं, जैसे ये हमारा सरफेस है और अगर हम रे ऑफ लाइट इस, अगर हम रे ऑफ लाइट इसके परपेंडिकुलर इंसिडेंट कराते हैं तो आपको पता है कि जब ray of light perpendicular incident करती है तो रे ऑफ लाइट क्या सीधा क्या है पास हो जाती है। तो ये रे ऑफ लाइट क्या है सीधा क्या है पास हो जाएगी। जैसे ये पॉइंट ओ है, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, ये सरफेस है आपका, और ये आपका मीडियम फर्स्ट है और ये आपका मीडियम सेकंड है। तो मीडियम फर्स्ट से जब ray of light medium second में आती है और अगर नॉर्मल इंसिडेंस हो रहा है तो उस केस में जो रे ऑफ लाइट है वो अपने रास्ते से क्या है भटकेगी नहीं, मतलब जो रे ऑफ लाइट है वो क्या रहेगी, Undeviated रहेगी। और इस केस में जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो आप देख सकते हैं वो क्या होगा, जीरो होगा। क्यों जीरो होगा? क्योंकि इसी पॉइंट पे हमारा नॉर्मल क्या है एग्जिस्ट करेगा। और इसी तरीके से यहाँ पर नॉर्मल यहाँ भी होगा, और यहाँ पर जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है वो क्या है, यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो ये हो गया फर्स्ट केस। जब आपका नॉर्मल इंसिडेंस का केस होगा तो उस केस में रे ऑफ लाइट क्या है, अनडेविएटेड रहने वाली है। अब देखिए दूसरा केस क्या हो सकता है। तो गाइस मैंने आपको डिस्कस किया था, अगर जो मीडियम है, अगर जो मीडियम है वो सेम रखते हैं, अगर, अगर सरफेस के दोनों तरफ मीडियम क्या करते हैं, सेम रखते हैं, तो फिर रे ऑफ लाइट क्या है, अनडेविएटेड रहेगी। जैसे सपोज करिए ये हमारा सरफेस है, अगर हम इधर एयर ले लेते हैं और इधर भी एयर ले लेते हैं और उसके बाद यदि रे ऑफ लाइट अगर हम यहाँ इंसिडेंट कराते हैं तो ये रे ऑफ लाइट क्या है, सीधा निकल जाएगी, मतलब इसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर हम इस पर नॉर्मली बना देंगे कोई इससे फर्क पड़ने वाला नहीं है, मतलब यहाँ पर जो डेविएशन है वो कुछ भी नहीं होगा। मतलब यहाँ हो क्या रहा है, यहाँ पर जो मीडियम है वो हमने क्या लिया है, सेम लिया है। तो गाइस ये दो कंडीशन है, पहले कंडीशन नॉर्मल इंसिडेंस और दूसरी कंडीशन है कि जो मीडियम है वो आपको क्या रखना है, सेम रखना है। अगर मीडियम सेम होगा तो फिर आपका जो डेविएशन है वो जीरो होगा, मतलब रे जो है अनडेविएटेड अपने पाथ से क्या रहेगी। तो गाइस ये दोनों पॉइंट आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। गाइस इसके जो फ्री नोट्स हैं वो आप हमारे फेसबुक पेज से, Whatsapp Group से और फेसबुक ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। गाइस आप क्या करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, जो भी लिंक दिए गए हैं सभी लिंक को क्या है लाइक एंड ज्वाइन कर लीजिए। और गाइस जो भी आपकी प्रॉब्लम है नीचे आप comment से बता सकते हैं। और गाइस यदि आप हमसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमारे कॉल और व्हाट्सएप के माध्यम से पूछ सकते हैं। गाइस जो हमारा नंबर है वो फेसबुक पेज पर डाला गया है, तो गाइस आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, जो लिंक दिया है फेसबुक पेज का उसको आप क्लिक करके पेज को जैसे लाइक करते हैं तो आपके सामने हमारा नंबर अपीयर हो जाता है और उस नंबर के माध्यम से आप अपनी प्रॉब्लम को भी डिस्कस कर सकते हैं। और गाइस ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते थे। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।